अफगानिस्तान से अमेरिकी सेना की वापसी के बाद हर तरफ मचे तालिबानी कोहराम को देखते हुए राष्ट्रपति जो बाइडेन सवालों के घेरे में है। अब लग रहा है कि खुद बाइडेन भी इस फैसले की वजह से बैकफुट पर आ गए हैं और यही कारण है कि बीते दो हफ्ते से भी कम समय में बाइडेन ने तीन बार सफाई दी है। हालांकि अपने हालिया संबोधन में राष्ट्रपति बाइडेन ने यह भी कहा है कि वह Taliban पर प्रतिबंध लगाने को लेकर विचार करेंगे, जिससे यह संकेत मिल रहे हैं कि अब अमेरिका Taliban के खिलाफ एक्शन के मूड में आ गया है। अफगानिस्तान पर अपनी नीति को लेकर आलोचना झेल रहे बाइडेन ने कहा कि उनका फैसला तार्किक, तर्कसंगत और सही है। Taliban ने अमेरिकी सेना की वापसी से दो हफ्ते पहले ही 15 अगस्त को अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया था। अमेरिका द्वारा ट्रेन किए गए अफगानिस्तान सेना के जवान Taliban लड़ाकों के आगे पस्त हो गए। अब अफगानिस्तान में रहने वाले हजारों लोग Taliban के शासन से डरकर देश छोड़ने की होड़ में हैं। अफगानिस्तान की स्थिति को देखते हुए बाइडेन प्रशासन को अपने ही देश में विपक्षी रिपब्लिकन पार्टी की आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है। बाइडेन ने एक बार फिर अपने फैसले पर अडिग रहते हुए कहा, मुझे लगता है कि इतिहास में इसे एक तार्किक, तर्कसंगत और सही फैसले के तौर पर दर्ज किया जाएगा। Taliban पर प्रतिबंध लगाएंगे बाइडेन। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि वह Taliban के खिलाफ प्रतिबंधों पर विचार करेंगे। बाइडेन से रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब यह पूछा गया कि क्या वह कुछ शर्तों के साथ Taliban पर प्रतिबंधों का समर्थन करेंगे तो उन्होंने कहा, हाँ, वह इस पर विचार करेंगे। उम्मीद से पहले गिरी अफगान सरकार। बीते हफ्ते सोमवार को जो बाइडेन ने यह कहा था कि वह अमेरिकी सेना को अफगानिस्तान से वापस बुलाने के अपने फैसले पर अडिग हैं, मगर उन्होंने यह भी स्वीकार किया कि अफगानिस्तान का सरकार का पतना उम्मीद से ज्यादा तेजी से हुआ। अफगानियों से की खुद के लिए लड़ने की अपील। इससे पहले 11 अगस्त को भी बाइडेन ने Taliban के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए अफगानिस्तानियों से अपील की थी कि वे अपने देश के लिए लड़ें। उन्होंने यह भी कहा था कि उन्हें अपनी सेना वापस बुलाने का फैसला लेना का कोई मलाल नहीं है। बाइडेन ने व्हाइट हाउस में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा, अफगान नेताओं को एक साथ आना होगा, उन्हें अपने लिए लड़ना होगा। अमेरिकी राष्ट्रपति ने यह भी कहा कि उन्हें अफगानिस्तान से सैनिकों की वापसी का कोई मलाल नहीं है क्योंकि 20 साल से ज्यादा समय में वॉशिंगटन ने इस पर 10 खरब डॉलर से भी ज्यादा खर्च किए हैं और हजारों सैनिकों को खोया है।